लॉस बाय फायर भी हो गया। अब आ जाइए common डेट्स, ठीक है। सबसे पहले समझ लेते हैं सर common डेट्स क्या है, फिर तो समझ में ही आ जाएगा। Common डेट्स, और आज जितने एडजस्टमेंट मैं करा रहा हूं ना, ये एडजस्टमेंट ग्यारहवीं क्लास में नहीं था। कुछ बच्चों का मानना होता है कि फाइनल अकाउंट बिल्कुल ग्यारहवीं जैसा होता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो अभी ये एडजस्टमेंट कर रहे हो ये इलेवेंथ में नहीं था, और इसमें से एक एडजस्टमेंट एग्जाम में पूछा जाता है, क्वेश्चन में अटैच होगा। आप लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर उठाओ, इसमें से एक एडजस्टमेंट आपको मिल जाएगा इस टाइप का। Common debt, मैंने क्या लिख दिया, ये कमेंट लिख दिया मैंने, Common डेट्स, ठीक है। अब सर common डेट्स क्या होता है, कई बार ना हम ना एक ही व्यक्ति को सो सामान खरीदते भी हैं और कई बार हम उसको बेच भी देते हैं, खरीदते भी और कई बार। अब मैं एक एग्जांपल लेता हूं, सपोज करो किसान की बात करते हैं। किसान क्या करता है, गन्ना को उगाता है और वो सारा का सारा जो गन्ना है वो एक शुगर मिल यानी चीनी के मिल को बेच देता है, ठीक है। तो अगर मैं किसान की बात करता हूं तो एक फार्मर है यानी किसान, तो भैया वो भी वो व्यापारी है, वो पहले खेती करता है, फिर उसको पूरे तरीके से बनाता है, फिर उसको बेचता है, तो वो भी क्या एक बिजनेसमैन है। वो अलग बात है कि बिजनेस के अंदर मतलब कि इंडिया के अंदर किसान को बिजनेस के तरीके से ट्रीट नहीं किया जाता, लेकिन लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जो कि बहुत बिजनेसमैन होते हैं। तो किसान के अंदर क्या है आपका, देखा जाए तो मान लेते हैं इसका बिजनेस है और इसके बैलेंस शीट को भी बना देता हूं मैं एक, थोड़े से टाइम के लिए बैलेंस शीट भी बना देते हैं, मेनली बैलेंस शीट पे फर्क पड़ेगा इसके। चलिए, इसके बैलेंस शीट में डेटर है और इस किसान ने पता ही क्या करा, सामान बेचा है किसी फैक्ट्री को। अब शुगर मिल बहुत सारे हैं, बजाज हिंदुस्तान है, धामपुर शुगर है, बहुत सारी कंपनीज होते हैं। तो मैं मान लेता हूं कि फैक्ट्री जहां पे कि चीनी बनाया जाता है उसको बेचा है। अब इस फैक्ट्री का भी बैलेंस शीट बना देते हैं।
अब मान लेते हैं पहले से इसका पचास हजार रुपए था डेटर किसान का, और पहले से ही इसका क्रेडिटर मान लेते हैं चालीस हजार था पुराना, ठीक है, और पहले से ही इसका डेटर भी है कुछ, मान लेते हैं एक लाख का था, कहीं से होगा इसका डेटर, और किसान का भी क्रेडिटर किसी को पैसे देने थे, मान लेते हैं कि पाँच हजार रुपए या मान लेते हैं बीस हजार रुपए, ठीक है। अब जो इसने सामान बेचा है ना इनको, वो सामान बेचा है सपोज करते हैं, मैं एग्जांपल ले लेता हूँ दस हजार का। तो जैसे ही किसान ने दस हजार का सामान बेचा है, और कैसे बेचा है पता है, उधार। तो जो फार्मर है, किसान है, अपना डेटर बुक करेगा क्योंकि उधार बेचा है, वो अपने डेटर लिखेगा, प्लस सेल्स किया उसने उधार में, और कितने रुपए, दस हजार, तो वो कितना आ जाएगा यहाँ पे। और जो फैक्ट्री है वो अपना क्या लिखेगा, इसने खरीदा है क्रेडिटर लिखेगा, परचेज दस हजार, दैट इज पचास हजार। पहले ये देखो सिंपल सा पॉइंट्स है ये। कुछ टाइम के बाद मान लेते हैं किसान जो हमारा फार्मर है, उस फार्मर को अपनी बेटी की शादी करनी है, अपनी डॉटर की शादी करनी है, अपने डॉटर की। तो उसके लिए वो क्या करेगा कि जो शादी के अंदर, मैरिज के अंदर इसको अपनी डॉटर की जो शादी करनी है वहाँ पे उसको चीनी की जरूरत पड़ेगी, पड़ेगी उसको तो। और उसे पता है कि भाई बाहर से लूँगा तो मुझे पचास रुपए किलो मिलेगा, चालीस रुपए किलो मिलेगा, और मेरे फैक्ट्री में भी देता हूँ, मेरे से करता है तो वो डायरेक्ट इसी से भी ले सकते हैं। फैक्ट्री को बोलेगा भाई गन्ना दे रहा हूँ मैं, आ, पचास किलो चीनी तैयार रखना, मुझे जरूरत पड़ेगा। और फैक्ट्री वाला जो इसको देगा वो कम मार्जिन प्रॉफिट कमा के देगा, ठीक है, वो मान लेते हैं तीस रुपए केजी देगा, तो किसान इसी से खरीदेगा। समझ रहे हो बात? तो अब क्या करेगा फैक्ट्री वाले ने इसको चीनी बेच दिया एक तरीके से, समझ रहे हो ना बात, इसको चीनी क्या करा, बेच दिया एक तरीके से। चीनी कितना बेचा है इसको, मान लेते हैं आठ हजार रुपए का चीनी बेचा इसको। जैसे ही इसको चीनी बेचा तो ये क्या करेगा, अपना डेटर बढ़ा लेगा, क्योंकि ये बेच रहा है, ये इसने, हाँ बिल्कुल, तो ये क्या करेगा, अपना डेटर बढ़ा लेगा और डेटर में लिख देगा सेल आठ हजार, यानी इसका टोटल अब एक लाख आठ हजार का डेटर है, है कि नहीं। और इसका क्या बढ़ जाएगा, क्योंकि खरीदा है इसने, मैं एग्जाम्पल के लिए ले रहा हूँ, तो इसने परचेज किया है कितने का, आठ, इसका टोटल हो गया अब देखो ये दोनों आपस में डेटर क्रेडिटर हो गए। ये क्या इसको डेटर मान रहा है? मान रहा है। क्या ये इसको क्रेडिटर मान रहा है? मान रहा है। इसको बोलते हैं common debt, यानी कॉमन ही हो गया, एक ही व्यक्ति को देना भी है और एक ही व्यक्ति से लेना भी है। तो यहाँ पे होना क्या चाहिए, इसको जाना चाहिए इसके पास और बोलना चाहिए ला भाई मेरे दस हजार रुपए दे, और फिर ये इसके पास आएगा, ये बोलेगा ला भाई मेरे आठ हजार रुपए ले दे, या फिर अल्टीमेटली ये कॉमन एक बोले कि भाई देख, किसान बोलेगा मुझे तेरे से दस हजार लेने हैं और तुझे आठ देने हैं, तो एक काम कर दो हजार दे दे, बात खत्म कर, सेटलमेंट हो जाएगा ना दो हजार, तो common debt सेटल होगा। तो इसका मतलब हम अगर बिजनेस की बात करते हैं, फैक्ट्री की अकाउंटिंग कर रहे हैं, किसान की नहीं कर रहे, फिलहाल फैक्ट्री की कर रहे हैं, तो फैक्ट्री का डेटर घट जाएगा कितने से? सेटलमेंट आठ हजार से, और फैक्ट्री का क्रेडिटर भी घट जाएगा कितने से? आठ हजार से, क्योंकि जो किसान है सेटल करेगा तो किसान का सेटलमेंट होगा, तो इसने किसान का दस हजार रुपए इसमें एड ऑन किया हुआ है, लेकिन इसने बेचा कितने का था किसान को? आठ का, तो यहाँ पे सेटलमेंट हो जाएगा कितने का? और जो डेटर था इसने किसान से कितने लेने थे पैसे? आठ, इसको कितने लेने थे? आठ, इसने सामान देखो बेचा आठ का है तो कितने लेने थे? आठ का, तो इसका डेटर भी घट जाएगा कितने का? दोनों तरफ से आठ आठ हजार माइनस हो जाएगा। अब इसके क्रेडिटर में दो हजार पेंडिंग रह जाएँगे, तो वो दे देगा ना बाद में, उसका सोचना नहीं है। समझ में आ रही है बात आपको? पहले ये देखो, समझ में आ रहा है आपको यहाँ पे? अब मैं इसको थोड़ा सा अमाउंट बदल देता हूँ, आपका और भी जो डाउट है वो क्लियर कर देता हूँ। मैं कर देता हूँ आठ का बेचा दस का खरीदा, ऐसे करते हैं क्या? या मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा अमाउंट चेंज कर रहा हूँ, इसे व्हाइट कलर से करूंगा मैं, और आप ध्यान देना। मैंने जो बेचा है ना वो बेचा है मैंने पंद्रह हजार का, ठीक है, और जो खरीदा है वो खरीदा है बीस हजार का, उल्टा कर दिया थोड़ा सा, पहले इधर ज्यादा इधर कम था, अब इधर ज्यादा इधर कम कर दिया। अब जब, अब इसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, इसने खरीदा कितने का है और बेचा कितने का है, अब सेटलमेंट कितने का हो सकता है? पांच हजार रुपए इसको लेने या देने हैं, इसने बेचा है पांच लेने हैं, यानी कितने का सेटलमेंट हो गया? पंद्रह का। तो अब ये क्या करेगा, क्योंकि इसको देने कितने थे पंद्रह, तो अपना क्रेडिटर पंद्रह का माइनस कर देगा।
और लेने कितने थे इससे? 20। लेने कितने थे? 20, लेकिन 15 सेटलमेंट हो रहा है तो डेटर भी कितना माइनस हो जाएगा, क्योंकि जो इसके डेटर में 20,000 रुपए शो होगा, 15 माइनस करूँगा तो इसका डेटर ऑटोमेटिकली कितना बच जाएगा, समझ रहे हो बात? तो दोनों ही सिचुएशन में एक चीज पता है कॉमन देखोगे, वैसे समझने में कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, कॉमन देखोगे कि इन दोनों में से कम अमाउंट कौन सा था, तो 15 इधर भी माइनस किया, इधर भी माइनस किया। इन दोनों में कॉमन अमाउंट क्या था? कम, 8, 8, उसमें इधर भी माइनस इधर भी माइनस। तो जब कभी भी एक ही व्यक्ति से खरीदा या बेचा जाता है और दोनों अमाउंट दे, तो जो दोनों में से कम होगा दोनों साइड माइनस करना होता है, ठीक है ना। और इसके अंदर कैसे लिखा होगा, due to him due from him, हमने लेना है और देना भी है, क्वेश्चन में मेंशन होगा, ठीक है। तो इसका एडजस्टमेंट देखिए मैंने क्या सिंपल लिखा हुआ है, कॉमन डेट्स होगा तो less from lower amount debtor से और less from lower amount creditor से। समझ में आया किस लोअर की मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो ये कौन सा एडजस्टमेंट था हमारा, कॉमन डेट। बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है और पूछा भी गया है, ठीक है। अगली क्लास में जितने भी एडजस्टमेंट है सारे एडजस्टमेंट को मैं दिखा भी दूँगा। अभी मैं इनफैक्ट बुक के अंदर भी आपने ले रखा हो बुक तो मैं दिखा दूँगा। देखिए चलिए अभी हमने जो एडजस्टमेंट देखा है बुक के अंदर देख लेते हैं, आप बताना, दिखाओ आपका बुक का ये जो चैप्टर है ना, बुक मैंने लास्ट क्लास में भी बोला था जे आर मोंगा बुक रहेगा, और 10 ईयर फिर हम बाद में करेंगे, पहले हम बुक को खत्म करेंगे फिर 10 ईयर के ऊपर आएँगे।
आज मैं पीडीएफ भेज, अब देखिए चेक करिए आ गया होगा। आपके पास ना मैंने इलस्ट्रेशन नंबर 18 बताया था, 18 में जो आज हमने करा है ना वो सारे के सारे एडजस्टमेंट देखने को मिल गए हैं आपको। Adjustment number 2, adjustment 3, adjustment 4, दोनों ना तीनों जितने आज हमने टॉपिक करे हैं ये, मैं पहला मुद्दा है कि मैं थोड़े से क्वेश्चन मतलब कि एडजस्टमेंट खत्म करा दूँ, उसके बाद टू बी कंटिन्यू हम आगे बढ़ के करते जाएँगे सारी चीजें, ठीक है।
अभी एक और डिसऑनर्ड वाला एडजस्टमेंट मुझे दिख रहा है, तो मेरा मन कर रहा है मैं डिसऑनर्ड वाला भी करा दूं, पहले से मैंने करा हुआ है बिल्स receivable और डिसऑनर्ड वाला डिस्काउंटिंग वाला, ठीक है, कर ले डिसऑनर्ड। हम्म, हाँ, फिर ये क्वेश्चन आप होमवर्क में भी कर सकते हो। अब देखो डिसऑनर्ड, ये होमवर्क में दे दूंगा क्वेश्चन अठारह, ट्राई करना है आपने, ठीक है ना। अब देखो डिसऑनर्ड में क्या होता है, बिल्स receivable, adjustment नंबर अपने अकॉर्डिंग यहाँ वाले नंबर से मत चलना। बिल डिसऑनर्ड, एक तो होता है बिल डिसऑनर्ड और एक होता है बिल डिस्काउंटिंग फिर डिसऑनर्ड। पहले दोनों को समझ लेते हैं। देखो मिस्टर ए, इसने सामान बेचा मिस्टर बी को, सामान बेचा मान लेते हैं बीस हजार रुपए का, ठीक है। तो इसके पास सामान बेचा, सिर्फ सामान सामान बेचा बीस हजार का, तो ए बोलेगा मेरे डेटर जो है बीस हजार है, समझिए बात को। लेकिन अगर बी से मैंने कोई चीज रिटर्न में लिखित ले लिए है, रिटर्न में क्या लिखा कि बी भाई तू मुझे लिख के दे दे कब पेमेंट देगा, तो बी ने लिख दिया I promise और एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज दे दिया that is B R, और बोलता है कि मैं प्रॉमिस करता हूं कि मैं तुझे ना पंद्रह हजार रुपए दे दूंगा। तो अब जो डेटर है वो बीस का नहीं रहेगा, क्योंकि इसके पास बी आर आ चुका है बिल्स receivable, तो डेटर में से माइनस हो जाता है हमारा बी आर पंद्रह हजार, यानी जो मेरा डेटर बचेगा वो बचेगा सिर्फ और सिर्फ कितने का, पांच हजार का, और बिल्स receivable जो होगा वो कितने का होगा हमारा पंद्रह हजार। अब दोनों चीजें अलग अलग, दोनों हैं एसेट्स, लेकिन दोनों क्या हो चुका है, अलग अलग हो चुका है। समझ रहे हो बात, यहां तक पता है? यानी सबसे पहला फंडा पता चल गया, बी आर से ही, डेटर से ही बी आर निकलता है, ठीक है। अब मान लो इसने टाइम दिया था कि भैया ये पैसा मैं तुम्हें दो महीने बाद दूंगा, अगर दो महीने बाद दूंगा तो ऐसे सिचुएशन में ये पैसा हमें जब दो महीने बाद मिलेगा तो हमारा बैंक बढ़ जाएगा और बी आर घट जाएगा, यही होगा ना, पैसे मिल गए। लेकिन अगर ये देने से मना कर दे, डिसऑनर्ड हो जाए, तो डिसऑनर्ड का मतलब भैया पैसे देने से मना कर दिया, ये गारंटी फेल हो गई, तो ऐसे सिचुएशन में ये जहां से आया था वहीं चला जाएगा, यानी ये बी आर माइनस हो जाएगा आपका पूरे पंद्रह हजार, अब तो बचा नहीं ना बी आर क्योंकि उसने मना ही कर दिया, और वापस से डेटर जो आपका पांच हजार था उसके अंदर वापस से बी आर ऐड होके पंद्रह हजार और डेटर बन जाएगा आपका कितना, बीस हजार। पहले इस बात को समझिए, यानी जब बी आर डिसऑनर्ड होता है तो डेटर बढ़ जाता है और बी आर घट जाता है। ये समझा है आपने? देखिए हाँ, जब बी आर डिसऑनर्ड होगा तो less from B R add in debtor. Clear है ऐसा क्यों हो रहा है? चलिए इसका आगे भी देख लेते हैं हम। अब मान लीजिए एक और एग्जांपल लेते हैं हम, ठीक है।
मिस्टर ए है और मिस्टर बी है। अब इसने सामान इसको बीस हजार रुपए का बेचा है और इसने पूरे बीस हजार रुपए का मान लेते हैं गारंटी भी दे दिया। कितने का गारंटी दे दिया? बीस हजार का गारंटी दे दिया। अब नाउ ए को ना इसने बोला कि मैं पेमेंट जो दूँगा वो दो महीने बाद दूँगा। किसने बोला ये बात? ये बात बी ने बोला कि भाई मैं तुम्हें दो महीने के बाद पेमेंट कर दूँगा। लेकिन जैसे ही इसको पता चला दो महीने के बाद पेमेंट मिलेगा, ए ने क्या करा, ए ने फटाफट से इसको पैसे की जरूरत थी, ये भाग गया बैंक के पास और बैंक से बोला भैया इसके पैसे दो महीने बाद आपके पास आ जाएँगे, इसको कर दो डिस्काउंट, इसको क्या कर दो, यानी प्लीज मुझे पैसे दे दो। बैंकर ने क्या करा, इसको इसके बदले अठारह हजार रुपए दे दिए और बाकी का डिस्काउंट काट लिया। ऐसे सिचुएशन में अब इसके पास तो बीआर है या नहीं है, बैंकर के पास है और इसके पास पैसे आ चुके हैं, लेकिन अब ये दो महीने बाद पैसे देने से मना कर देता है। तो दो महीने बाद जब पैसे देने से मना करता है तो ये किसको मना करेगा, बैंक को या फिर ए को? क्योंकि ए के पास तो बीआर है ही नहीं। जब बैंक को मना करेगा तो बैंक क्या करेगा, ए का बैंक खाता माइनस कर देगा। ए का बैंक खाता बोलेगा भाई मैंने तेरे को पहले पैसे दिए थे, अब तेरा बैंक खाता क्या कर रहा हूँ मैं, माइनस कर देगा। ठीक है, पहले तो ये समझो बैंक अकाउंट क्या होगा इसमें, माइनस। दूसरा, दूसरा इसके पास बीआर बैंक वाला वापसी देगा, किसको देगा बैंक वाला वापसी, बीआर, और ए फिर वापसी किसको दे देगा, और फिर से हमारा डेटर की कंडीशन बढ़ जाएगी उस केस में, क्योंकि हमारा डेटर बन गया है और बैंक क्या हो गया, माइनस हो गया। तो ये कब पॉसिबल है, जब डिस्काउंटिंग हो जाए। जब डिस्काउंटिंग नहीं होगा तो सिंपल था, पीछे देखा डिस्काउंटिंग के केस में। तो अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, एक तो क्या होगा, बीआर डिस्काउंटिंग डिसऑनर्ड होगा तो बैंक में से माइनस हो जाएगा और ऐड हो जाएगा डेटर में, क्योंकि ज्यादातर पर्सन जो है वो सोचते हैं डिसऑनर्ड हुआ तो डिसऑनर्ड पे ही रहते हैं, लेकिन डिस्काउंटिंग डिसऑनर्ड अलग बात है और सिर्फ डिसऑनर्ड अलग बात है। सिर्फ डिसऑनर्ड में ये ट्रीटमेंट है BR minus add in debtor, और डिस्काउंटिंग डिसऑनर्ड में बैंक माइनस और एड इन। समझ में आ रही बात आपको? ठीक है, हाँ।
बैट नहीं, मना किया है कि मैं ये बिल का पैसा नहीं दूँगा। अब ए ऐसा थोड़ी बोला मैं परमानेंट नहीं दूँगा। अब ए उससे बोलेगा भाई तेरा बिल तो डिसऑनर्ड हो गया, मेरे को पैसे दे, तू वैसे ही पैसे दे दे। गारंटी फेल हुआ है, अब वो जिंदा है लेकिन पैसे तो लेंगे उससे, ठीक है। तो इसी के अंदर क्वेश्चन में एडजस्टमेंट यही दिखेगा आपको, ए डिसऑनर्ड अ चेक पाँच हजार रुपए not receive expected date twenty percent amount will be recover. तो ये चेक के ऊपर है, तो चेक का भी ऐसा ही रहेगा कि चेक डिसऑनर्ड होगा तो बैंक हमारा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। और बोलता है twenty percent amount will recover, twenty percent मतलब पाँच हजार का, अ, जो ट्वेंटी परसेंट होता है रिकवर होगा। और जो चेक डिसऑनर्ड हुआ वापस से डेटर बढ़ जाएगा, क्योंकि हमने किसी डेटर से ही तो चेक लिया होगा, ठीक है।